आज की वीडियो में सीखेंगे while के सभी प्रयोग in English speaking. Guys, while का यूज मल्टीपल सेंस में किया जाता है। आज हम लोग समझेंगे कि while को हम कितने जगहों पर किस कंडीशन में यूज कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं while के पहला यूज, जिसका मतलब होता है करते करते। इट मीन्स कोई दो काम आपका एक साथ हो रहा हो, एक ही टाइम में हो रहा हो, उस समय आप while का यूज करते हैं। ध्यान ये रखना है कि अगर आप while का यूज कर रहे हैं, ये while के बाद आपका वर्ब का आईएनजी फॉर्म आएगा। इसका मतलब यह कि while के तुरंत बाद आपका वर्ब आईएनजी फॉर्म में आएगा, जिसका मतलब होगा करते करते। अब समझते हैं कुछ आगे, जैसे कि जब दो काम एक साथ हो रहा होता है तो while का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। फॉर्मूला ये है कि आपका सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, ऑब्जेक्ट हो भी और नहीं भी हो, दोनों केस हो सकता है। इसके बाद आपका while होगा और while के तुरंत बाद आपका वर्ब आईएनजी फॉर्म में आएगा। इट मीन्स आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जुड़ेगा, इस पर से आएगा। अब एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि मैं खाते खाते टीवी देख रहा था। अब समझिए कि टीवी का देखना और खाना, ये दो एक्शन है आपका, और दोनों एक्शन एक ही टाइम में हो रहा है। उस समय आप बोल सकते हैं, जब एक ही वर्ड को आप रिपीट करते हैं, खाते खाते, सोते सोते, पढ़ते पढ़ते, बात करते करते, इस समय आप यूज कर सकते हैं while का। देखिए एग्जांपल कैसे बनेगा। आई वॉज वॉचिंग टीवी, मैं टीवी देख रहा था, सिंपल है। अब खाते खाते, ये जो खाते खाते हैं, पढ़ते पढ़ते हैं, सोते सोते हैं, इसको आपको while से बनाना होगा। While, इसके बाद खाना का इंग्लिश क्या होता है, ईट, और ईट को आप ईटिंग कर दीजिए, while eating. It means I was watching TV while eating. इसी प्रकार से अमन गाना सुनते सुनते दौड़ रहा था। मतलब ये देखिए, गाना का सुनना और दौड़ना दोनों एक्शन आपका एक ही टाइम में हो रहा था। जब दो काम एक ही समय में हो रहा होता है तो उस समय आप यूज करते हैं while का। जैसे देखिएगा कि अमन इज रनिंग, अमन दौड़ रहा है, while लिसनिंग टू म्यूजिक, कब, गाना सुनते सुनते दौड़ रहा है। मतलब गाना का सुनना और दौड़ना दोनों एक्शन एक साथ हो रहा है। इट मीन्स आप वहां पर while का यूज कर सकते हैं। और while का यूज करना क्या है, जिस वर्ड को आप रिपीट करते हैं उसी वर्ड को while के साथ आप आगे जोड़ देते हैं। जैसे आपका गाना सुनते सुनते हैं, सुनना के लिए क्या होता है, लिसन, तो हो जाएगा while लिसनिंग। इस पर से पढ़ना का हो जाएगा पढ़ते पढ़ते while रीडिंग, सोते सोते while स्लीपिंग, बात करते करते while टॉकिंग, इस पर से आप यूज करेंगे।
प्रिया खाना खाते खाते उससे बात कर रही है। सेंटेंस बनेगा Priya is talking to him, Priya उससे बात कर रही है खाना खाते खाते, तो बोले नहीं खाते खाते, while ईटिंग, खाना मीन्स फूड। इस प्रकार से आप कई से सेंटेंसेस को इजली बना सकते हैं। तुम सोते सोते मोबाइल चलाते हो तो बनाते हैं यू यूज योर फोन, तुम अपना फोन चलाते हो सोते सोते, while स्लीपिंग। इस प्रकार से आप सेंटेंस को बना सकते हैं बहुत ही इजी वे में। आगे हम लोग समझते हैं आगे आपका while और while का सेंस अगला है आपका जबकि। जबकि के सेंस में आप यूज कर सकते हैं while का। अब समझते हैं कि जबकि यूज कैसे किया जाता है। जबकि यूज किया जाता है आपका एक कंजंक्शन की तरह, एक कंजंक्शन की तरह आपका यूज किया जाता है while का आपका सेंटेंस है, फिर सेंटेंस है और दो सेंटेंस के बीच में आपका while आ जाएगा, जिसका मतलब होगा जबकि। आप समझते हैं एग्जाम्पल से कि तुम खेल रहे थे जबकि राहुल पढ़ रहा था, तो सेंटेंस बनेगा you were playing, तुम खेल रहे थे, while जबकि राहुल वाज स्टडिंग, राहुल पढ़ रहा था। इस बार से मैं सो रहा था जबकि वे लोग टीवी देख रहे थे, तो सेंटेंस बनेगा I was sleeping while they were watching TV. देखिए कितना इजी में सेंटेंस बन रहा है, बहुत ही इजी है गाइस। जस्ट कॉन्सेप्ट को समझिए और सेंटेंसेस बनाइए। One day you can speak English as well. आगे समझिए, जैसे अमन नाच रहा था जबकि सुमन गाना गा रहा था, तो जबकि मीन्स while आपको यूज करना है। तो सेंटेंस बनेगा अमन वाज डांसिंग, अमन नाच रहा था, नृत्य कर रहा था, जबकि while Suman was singing a song, Suman गाना गा रहा था। आगे आपका गाइस for a while, और for a while के लिए मतलब होता है कुछ देर के लिए या कुछ पल के लिए। हम लोग हिंदी में अलग-अलग तरीके से बोलते हैं, कुछ देर के लिए, कुछ पल के लिए। इसका फॉर्मूला हो जाएगा आपका सब्जेक्ट वर्ब, इसके बाद आपको लिखना है for a while. For a while means कुछ देर के लिए। अब देखिए एग्जाम्पल, जैसे तुम, तुम लोग कुछ देर के लिए आराम कर सकते हो, तो सेंटेंस बनेगा you can take a rest for a while. You can take a rest, तुम लोग आराम कर सकते हो for a while, कुछ देर के लिए। इसी बार से मैं कुछ देर के लिए सोने जा रहा हूँ, तो सेंटेंस बनेगा I am going to sleep for a while. For a while means कुछ देर के लिए। इसी प्रकार से कुछ देर के लिए या कुछ पल के लिए मेरा इंतजार कीजिए, तो सेंटेंस बनेगा wait for me for a while. Wait for me, मेरा इंतजार कीजिए, for a while कुछ देर के लिए, कुछ पल के लिए। इसी प्रकार से कुछ पल के लिए अमन के साथ जाओ, कुछ पल के लिए अमन के साथ जाओ, सेंटेंस बनेगा go with Aman for a while. For a while means कुछ पल के लिए, गो विद अमन, अमन के साथ जाओ। इस प्रकार से आप सेंटेंस को बनाते हैं बहुत ही इजी वे में, बहुत ही इजी है गाइस समझना। English is a language, just understand, just speak English, just make sentences and just practice guys. आगे आपका गाइस after a while, इसका मतलब होता है कुछ पल बाद या कुछ देर बाद। इस सेंस में आप यूज करते हैं after a while. अब ये while को कितने तरीकों से यूज किया जा रहा है, क्योंकि हम लोग हिंदी जब बोलते हैं तो इस प्रकार के वर्ड्स को हम लोग यूज करते हैं, बट इंग्लिश में नहीं जानने के कारण just we got confused what to speak right now. So आपको हिसाब नहीं करना है। समझिएगा इसका फॉर्मूला हो जाएगा सब्जेक्ट वर्ब after a while. अब देखिए एग्जाम्पल, जैसे कि कुछ पल बाद मैं काम करना शुरू करूंगा, तो सेंटेंस बनेगा I will start to working, मैं काम करना शुरू करूंगा after a while, कुछ पल बाद या कुछ, कुछ देर पहले, सॉरी कुछ देर बाद या फिर कुछ पल बाद, मतलब कुछ देर और कुछ पल इस पर से आप बोल सकते हैं। इसी बार से हो जाएगा कि कुछ पल बाद वो घर आएगा। देखिए कुछ पल बाद यहाँ पे लिखा हुआ है और कुछ देर बाद, दोनों आपका एक ही है, बोलने का तरीका अलग है। सेंटेंस बनेगा he will go to house, वो घर जाएगा कुछ पल बाद after a while. इसी बार से कुछ देर बाद मैं खाना खाऊंगा, कुछ देर बाद मैं खाना खाऊंगा, सेंटेंस बनेगा I will eat food after a while. After a while means कुछ देर बाद, I will eat food. इस बार से बनेगा कुछ देर बाद सुमन उससे मिला, तो सेंटेंस बनेगा Suman met him after a while. अब बात ये गाइस कि after a while को आप सेंटेंस के शुरू में भी यूज कर सकते हैं, after a while को आप सेंटेंस के शुरू में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको एक कोमा का यूज करना होगा, इसके बाद आप सेंटेंस को बना सकते हैं। जैसे कि after a while Suman met him, ऐसे भी आप बना सकते हैं, बट आपको यहाँ पर एक कोमा का यूज करना है, और अगर आप बाद में अगर आप after a while को यूज करते हैं तो कोमा का कोई जरूरत नहीं है। आगे समझिए, आगे लिखा हुआ है In a while, इसका मतलब होता है कुछ देर में या कुछ पल में, दोनों के लिए हम यूज करते हैं। अब समझते हैं इसका फॉर्मूला आपका सिंपल है, subject verb object in a while. अब एग्जांपल देखिए, एग्जांपल है कुछ देर में मैच शुरू होने वाला है, तो सेंटेंस बनेगा कि the match is to be started. अब देखिए यहाँ पर क्या है, is to be started हो गया। यहाँ पर आपने नाम सुना होगा टू we one, जिसे हम इन्फिनेटिव कहते हैं, और इसी का पैसिव होता है टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, जो कि इन्फिनेटिव का पैसिव यहाँ पर यूज किया गया है, क्योंकि मैच तो खुद स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किया जाएगा। You are getting this. In a while means कुछ देर में। इसी प्रकार से कुछ देर में रवि घर पहुंच जाएगा, तो सेंटेंस बनेगा Ravi will reach the house in a while. In a while means कुछ देर में, कुछ पल में। इस पर हो जाएगा कि कुछ देर में तुम लोग अपना काम पूरा करोगे, तुम लोग कुछ देर में अपना काम पूरा करोगे। सेंटेंस बनेगा you will complete your work in a while.
You will complete your work या फिर finish your work in a while. इस प्रकार से हम सेंटेंस में यूज कर सकते हैं while का बहुत ही इजी वे में गाइस। कुछ देर में वह चाय बनाएगी, तो सेंटेंस बनेगा she will, आप देखिए चाय बनाएगी, she will. आप देखिए चाय बनाने के लिए आप बोलते हैं मेक टी, प्रिपेयर टी, ऐसा आप यूज करते हैं। She will make, make tea in a while. इस पर से कुक फूड नहीं होगा गाइस, सॉरी फॉर it. इसके बाद से आगे आपका meanwhile और इन the meanwhile, दोनों का हिंदी मीनिंग आपका सेम होता है और दोनों का मतलब भी आपका सेम होता है, एक दूसरे जगह पर आप यूज कर सकते हैं, लेकिन सेंटेंस में मीनिंग आता है उसी दौरान। आप समझते हैं इसको यूज कैसे करना है। इसका फॉर्मूला आपका ये होगा कि एक सेंटेंस आएगा, बीच में आपका इन the meanwhile होगा या फिर आपका meanwhile होगा और फिर आपका एक सेंटेंस होगा। It means ये आपका कनेक्टर का काम करेगा, कंजंक्शन का काम करेगा। अब देखिए क्या है कि जब एक काम चल रहा हो उसी समय दूसरा काम का शुरू हो जाना, मतलब एक काम तो चल रहा है उसी समय दूसरा काम भी शुरू हो जाना, मतलब दो काम एक साथ चलना, उस समय पर आप यूज करते हैं meanwhile या फिर इन the meanwhile का। अब देखिए एग्जाम्पल क्या है, जैसे मैं ऑफिस के लिए निकला उसी दौरान बारिश होने लगी। आप समझिएगा कि मैं ऑफिस से निकला और उसी समय क्या हुआ, दूसरा काम स्टार्ट हो गया। एक काम स्टार्ट हुआ ऑफिस से, मतलब कि, मतलब कि ऑफिस से निकलने का, और दूसरा काम हो गया स्टार्ट आपका क्या, बारिश होने का, दूसरा काम स्टार्ट हो गया। आप उस समय यूज कर सकते हैं meanwhile या फिर in the meanwhile. I left for office, अब ये मैं ऑफिस के लिए निकला, इन the meanwhile उसी दौरान क्या हुआ, बारिश स्टार्ट हो गई, the rain started, इस पर से हो गया। मैं बाजार से आ रहा था, उसी दौरान क्या हुआ, मैं अपने दोस्त को देखा। तो देखिए एक स्टार्ट हुआ काम कि मैं बाजार से आ रहा था, उसी दौरान क्या हुआ, दूसरा काम स्टार्ट हो गया कि मैंने अपने दोस्त को देखा। तो सेंटेंस बनेगा I was going to market meanwhile I saw my friend. आप देखिए क्या है कि यहाँ पर आप meanwhile का यूज किए हैं, आप चाहें तो इन the meanwhile का भी यूज कर सकते हैं। इसी बार से सुमन काम कर रहा था, उसी दौरान उसे बुखार हो गया। देखिए सुमन काम कर रहा था, उसी दौरान क्या हुआ, उसे बुखार हो गया, मतलब दो काम आपका एक साथ हो रहा है। इस पर से आप समझ सकते हैं कि वो काम भी कर रहा था और उसे बुखार भी था। तो सेंटेंस बनेगा सुमन वाज वर्किंग, वो काम सुमन काम कर रहा था, इन the meanwhile उसी दौरान ही गोट फीवर, उसे बुखार हो गया। इस प्रकार से गाइस आप यूज करते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, हमको समझना है कॉन्सेप्ट और उससे बनाना है सेंटेंसेस और करना है प्रैक्टिस। इतना चीजें अगर आप कर लेते हैं तो फिर आप अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। आगे आपका गाइस while वर्सेस meanwhile, इसका दोनों का मतलब होता है उसी दौरान। आप समझते हैं कि आखिर क्या इसके बीच डिफरेंस है। डिफरेंस ये होगा कि आपका सेंटेंस होगा, while यूज करेंगे और सेंटेंस यूज करेंगे, मतलब दो सेंटेंस के बीच में आपका अगर while आता है तो उसका मतलब उसी दौरान आ सकता है। अब इसी प्रकार से आप सेंटेंस को यूज करते हैं, meanwhile को यूज करते हैं, फिर आपका एक सेंटेंस आता है, दोनों तो आपके किधर है, तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस आपका ये है गाइस कि आप जहां पर meanwhile का यूज करते हैं, सेंटेंस लिखते हैं, फुल स्टॉप आता है, इसके बाद आप फिर, फिर लिखते हैं meanwhile और इसके तुरंत बाद आपका कॉमा आता है, इसके बाद सेंटेंस स्टार्ट होता है। लेकिन while वाला में ऐसा कुछ कंडीशन नहीं है, सेंटेंस आया फुल स्टॉप भी नहीं लगेगा, while फिर आपका सेंटेंस, इसमें फुल स्टॉप लास्ट में लगेगा। इस पर से आप समझ सकते हैं, या फिर आप समझते हैं यहाँ पर आप फुल स्टॉप लगाएंगे लेकिन यहाँ पर आप कॉमा नहीं देंगे। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, आपका कॉमा कंपलसरी है, यहाँ पर कॉमा की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए एग्जाम्पल क्या है, while का प्रयोग वर्ब के पहले किया जाता है। While का यूज आप कब करते हैं, वर्ब के पहले, जबकि, जबकि किसका प्रयोग, जबकि meanwhile का प्रयोग, जबकि meanwhile का प्रयोग सब्जेक्ट के पहले किया जाता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप while का यूज कर रहे हैं तो while के बाद आपका क्या आता है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है, मतलब कि वर्ब से पहले यूज करते हैं। और meanwhile अगर आपका आता है तो ये आपका किसी सब्जेक्ट के पहले आता है, इसका मतलब ये कि किसी सेंटेंस के भी पहले आ सकता है। सब्जेक्ट तो अकेला नहीं आएगा, वर्ब भी आएगा उसका, सब्जेक्ट आएगा तो वर्ब भी आएगा। इस पर से अब एग्जाम्पल से आप समझ आएंगे, जैसे मैं गाना सुनते सुनते टहल रहा था। देखिए क्या है कि यहाँ पर आपका while के बाद आपका सीधा सेंटेंस नहीं बल्कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा। सेंटेंस बनेगा मैं गाना सुनते सुनते टहल रहा था, सेंटेंस बनेगा I was walking, मैं टहल रहा था, while लिसनिंग टू म्यूजिक। मतलब कि दो काम आपका एक ही साथ हो रहा था उसी दौरान, बोल सकते हैं कि मैं मैं ये गाना सुनते सुनते टहल रहा था, इस पर हो गया। इसी बार से उसने टीवी देखा जब तक वो खाना पका रही थी। सेंटेंस कैसे बनेगा, देखिएगा कि he watched TV while she was cooking food. अब यहाँ पर देखिए क्या है, जब तक, सेंस देखिए कैसा आ रहा है कि आपका क्या हुआ कि आपका while से यूज किया जाता है, किस किस कंडीशन में किया जाता है। आपका while के बाद आपका सेंटेंस भी आ सकता है, while के बाद आपका वर्ब का फोर्थ फॉर्म भी आएगा, और आपका जो meanwhile है इस meanwhile के बाद आपका सिर्फ सेंटेंस ही आएगा। It means आप कह सकते हैं कि सब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगा। इस पर से यहाँ पर देखिए आपका क्या है, while के बाद आपका वर्ब आ गया, while के बाद आपका सेंटेंस आ गया। इधर भी एक सेंटेंस है और इधर भी एक सेंटेंस है, आप समझ पा रहे हैं, और दोनों का मीनिंग अलग अलग है। उसने टीवी देखा जब तक वो खाना पका रही थी। देखिए ऐसे भी बोल सकते हैं कि उसने टीवी देखा जबकि, जबकि वो खाना पका रही थी, वो टीवी देख रहा था या फिर टीवी देखा वो खाना पका रही थी। जबकि के लिए आप यूज कर सकते हैं while का। इस बार से वो खाना पका रही थी उसी दौरान राहुल उससे बात कर रहा था, मतलब कि दोनों काम एक ही साथ हो रहा था। तो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं क्या, she was cooking food full stop meanwhile comma Rahul was talking to her. इस पर हो गया। ऐसे मेरा दोस्त पढ़ाई कर रहा था उसी दौरान मैं सो रहा था। कैसे बनेगा सेंटेंस कि I my friend was studying, Meanwhile I was sleeping. कितना इजी है देखिए, बहुत ही इजी सेंटेंस गाइस आप बना सकते हैं बहुत ही इजी वे में। So guys, thanks for watching, that's all for.